कभी अगर बनना हो तो बास बनना, लेकिन कभी दोता मत बनना दोता बोलता तो बहुत है, लेकिन ज़्यादा हो जाय तक उड़ नहीं सकता बास बोलता बहुत काम है, लेकिन सबसे उर्चाई पर उड़ता है और बाकी पंचियों का राजा होता है एक बास आज मैं आपको पांच इसे पॉइंट्स बताऊंगा जो कि हर इंसान को पांच से सीखना चाहिए और लाइफ की बहुत बड़ी लर्निंग है इन पांच पॉइंट्स में पहला लेसन इगल फ्लाई अलोन पांच अकेले उड़ता है और बाकी पंचियों के मुकाबले सबसे उलचाई पर उड़ता है पांच अकेले उड़ेगा लेकिन कभी भी चिडिया और छोटे पंचियों के साथ नहीं उड़ेगा बाज हमेशा है तो बाज के साथ उड़ता है या फिर अकेला होता है और इस समय ये सीख मिलती है कि छोटी सोच वाले लोगों से हमेशा दूर रहे और अकेले रहो क्योंकि यही वो समय है जब खुद को जानने का असली मोका मिलता है दूसरा लेसन बाज का विजन बहुत जादा क्लियर होता है और बहुत जादा स्ट्रोंग होता है बाज अपने शिकार को पांच किलोमेटर दूर से ही देख लेता है और जब एक बार उसे अपना लक्ष दिख जाता है तो उसके बाद चाहे रास्त में कितनी भी मुश्किले क्यों ना आए वो अपने लक्ष को हासिल करके दम लेता है इससे भी एक बहुत पड़ी सीख मिलती है कि अपना विजन क्लियर रखो और उसे हासिल करने में फिट चाहे कितनी भी मुश्किले क्यों ना आए पीछे मत अटो उस बाज की तरह तीसरा लेसन बाज कभी भी मरे हुए जानवरों को नहीं खाता वो हमेशा जिन्दा शिकार करता है और इससे हमें ये सीख मिलती है कि जो हमारा पास्ट है वो मर चुका है तो अपने उन मरे हुए सड़े हुए थोटस पर ध्यान मत दो और अपनी आने वाली ताजी फ्रेश जिन्दगी पर ध्यान लगाओ अपने पास्ट की पुरानी यादे जो तुम्हें तंक करती है उन्हें वही रहने तो जहां पर उसकी जगह है और तुमारे पास्ट की जगह है तुमारे पास्ट में उसे वर्तिमान में जगह मत दो क्योंकि एक बार अगर तुम्हारा पास्ट तुम्हें कभी प्रेजन में नहीं रहने देगा पास्ट में तुम्हारे साथ कितना भी बुरा क्यों न हुआ हो वो सब यादे वो सब थोड़ से मर चुके हैं और उस बाज की तरह बनो जो कभी भी मरी हुई चीजों को नहीं खाता चोथा लेसल जब आंदी तुफ़ान आते हैं तो बाज बहुत ज़ादा एक्साइटेड हो जाता है जब बारिश होती है तो सारे पंची चिपकर बेड़ जाते हैं लेकिन बास को बड़ा मजाता है जब तेज होआई चलती है तो बाज उन होआओं के सारे और तेजी से उपर के और उड़ता है और उपर उड़ते उड़ते इतना उपर उड़ जाता है कि बादलों से भी उपर पहुंच जाता है और जिस जिन तुमने आउस्वरों को पेचा